नमस्कार दोस्तों, मैं DevenderBalhara और ये हमारे ऑर्गेनिक इंजीनियर हैं SunilSharma जी। हम लोग आपसे चर्चा करने आए हैं ऑर्गेनिक खेती, नेचुरल खेती, उसमें आ रही समस्या और उनके समाधान के बारे में जनता सरकार मोर्चा की तरफ से। फ़िलहाल मैं आपको एक ज़िक्र करना चाहूँगा उससे पहले कि मैंने अपनी फेसबुक पे जनता सरकार मोर्चा पे एक पोस्ट डाली थी जिसमें मैंने ज़िक्र किया था कि श्रीलंका में प्रधानमंत्री ने ये सोचा कि हम लोग अपनी खेती को ऑर्गेनिक कर दें और अचानक से वो ऑर्गेनिक हो गई और उनकी अर्थव्यवस्था लड़खड़ा गई और पैदावार आधी होने के कारण। तो इस पे आपके क्या विचार है, क्योंकि आपको ऑर्गेनिक खेती पे काम करते बड़ा लंबा समय हो गया। मैंने वो इसलिए डाली थी ताकि लोग उस एंगल से देखें, सरकारों का वो षड्यंत्र है, वो पेस्टिसाइड कंपनियों ने उस पोस्ट को आगे दौड़ाया है, क्योंकि जिस तरीके से वो वायरल हो रही है उससे मुझे लगता है कि ये बीजेपी यानी कि सरकार जो भी है उस वक्त, क्योंकि आजकल बीजेपी है तो बीजेपी को बोला जाता है, कल को कांग्रेस यही करेगी तो हम उसको भी बोलेंगे, लेकिन ये सरकार का प्रायोजित कार्यक्रम लगा मुझे। आपका क्या विचार है इसमें, आप बताइए थोड़ा सा।
देवेंद्र भाई, आपने ना एकदम पहली बार में ही सटीक पॉइंट पकड़ा है। सबसे बड़ी बात यह है, मेरा जो मानना है वो है कि ना समझी समस्या है और समझ ही समाधान है।
समझ समाधान है।
पूरे, पूरी लाइफ का है ना, किसी भी तरीके से आप नेचुरल देखिए, फिजिकल देखिए, अपने लाइफ का देखिए, उसमें यही है, ना समझी समस्या है और समझ ही समाधान है।
हम्म।
जो ये बात कही है ना कि भाई ऑर्गेनिक कर दिया, पैदावार आधी हो गई और क्राइसिस हो गया, ये ना समझी है।
हम्म।
सीधा सीधा अगर बात करें तो ना समझी क्या है, इसमें एक छोटी सी बात मैं कहूँ, पिछले कुछ दिनों पहले एक हैफेड के किसी बड़े अधिकारी से मैं मिला, उसने भिड़ते ही मुझे कहा, क्योंकि उसको पता था कि मैं जैविक खेती करता हूँ और मोटिवेट करता हूँ, बोले कि भाई अगर जैविक कर देंगे सब तो पैदावार आधी आ जाएगी, तो ये तो देश, देश भूखा मर जाएगा, ऐसा कह रहे थे कि घट जाएगी।
मतलब घट जाएगी। हाँ। हाँ।
मैंने उनको एक सवाल पूछा कि भाई एक सवाल बताओ बस, आप, आप जितना अनाज भंडारण करते हो, जो हैफेड के जो स्टोरेज हाउस है, उसमें सड़ाते कितना हो?
हम्म।
अच्छी बात यह लगी, उसने ईमानदारी से बताया, बोले कि भाई कम से कम पचास परसेंट के लगभग।
हम्म। हम्म।
मैंने उनको व्यंग में ये कहा कि उसी को नहीं उगाएँगे बस हम।
अच्छा।
अगर पचास परसेंट सड़ा दिया, उस जो सड़ा हुआ अनाज उसको ना उगाया जाए तो बाकी फिफ्टी परसेंट बचा वो उग जाए, उसका रेट डबल कर दो, क्योंकि सड़े हुए का रेट दिया पहले हमने।
हाँ, मतलब तो किसान का फायदा है इसमें तो, और जो खा रहे हैं उनका भी फायदा है क्योंकि वो ऑर्गेनिक खा रहे हैं।
किसान का फायदा है, कोई दिक्कत नहीं, उनका भी फायदा है, ऑर्गेनिक खा रहे हैं।
हाँ, तो मतलब ये देश का फिर इतना भला करना क्यों नहीं चाहते?
उसके पीछे फिर वही बात आ जाती है, ना समझी समस्या है। जो ना समझी का मतलब विजन, विजन नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो अगर इसको और दूसरे तरीके से देखा जाए कि जो ये ना समझी है वो क्या है, ना समझी ये है कि मान के चलो देवेंद्र भाई को मैं बोल दूं आप को भूख लगी है, सौ कैलोरी ऊर्जा की ज़रूरत है, और ये रोटी खाने की बजाय या चावल खाने की बजाय बादाम और दूध पी लेते हैं, तो आपका शरीर कहेगा कि भाई मुझे बादाम दूध नीचे रोटी चाहिए।
हम्म। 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 हाँ, ऊर्जा के मामले में बराबर ऊर्जा चाहिए, बात खत्म।
उसको तो ऊर्जा ही चाहिए। वही बात मिट्टी की है, मिट्टी ये कभी नहीं कहती कि उसको यूरिया डीएपी ही चाहिए।
हम्म।
उसको चाहिए ऊर्जा।
मतलब नाइट्रोजन फास्फोरस।
ना एनपीके और मैक्रो माइक्रो दोनों तरीके के न्यूट्रिशन चाहिए, उसको केमिकल से और बायो से दिक्कत नहीं है।
हाँ। तो मैं अगर ये कहूँ भाई मन तो आप आज यूरिया को नहीं मिला, कट्टे को नहीं, और सोसाइटी में आ को नहीं रहा था, खाद नहीं मिली थी, वो पीछे सी में किसान जो है मैं धरने पे बैठे रहे, सड़क जाम करके बैठे रहे, हमारे संत के मैं भी बैठा रहा था उनमें। तो फिर जो वह अगर सड़क पर बैठे थे तो उन द्वारा कोई और समाधान भी था भाई मैं कट्टे नहीं मिले तो कोई उसका समाधान कर लें।
उनका समाधान उसी के पास था, लेकिन वो कहते मतलब बताते नहीं।
उसको वो साइंटिस्ट नहीं बताते, स्पेशलिस्ट है।
आप एक काम स्पेशलिस्ट भी नहीं बताते और किसान भी थोड़ा सा कई बार गड़बड़ कर देता है।
हाँ। हाँ।
उन्हीं को आप एक बार जाके दोबारा पूछना देवेंद्र भाई, उनको ये पूछना भाई जिस फसल में आप ढैंचा, मूंग, ज्वार, बाजरा, मक्का, हरा चारा बो के मिट्टी में मिला देते हो तो फसल कैसी होती है?
हम्म। हम्म।
खुद ही बोलेंगे उनको खाद की जरूरत ही नहीं पड़ती।
हाँ।
अब वही उन्हीं का सवाल है, उन्हीं का जवाब है।
हाँ।
और बात यह है कि जैसे हमने ये कहा ना कि भाई उस ऊर्जा की मतलब ऊर्जा की जरूरत और यूरिया डीएपी की जरूरत और किसानों को नहीं मिले तो क्या करें, वही किसान अगर उन्हीं स्पेशलिस्टों से मिलो जो स्पेशलिस्ट ये कहते हैं कि भाई इस दवाई के बिना ये काम नहीं चलेगा, रिकमेंड करते हैं वो तो, क्योंकि उनका जो पहला अक्षर होता है ना वहीं से कंपनियां शुरू होती हैं और पूरे तीन चार साल की डिग्री जो होती है उसमें वो कंपनी और उसके साल्ट ही पढ़ते हैं वो, इसके अलावा कुछ पढ़ते नहीं।
हाँ। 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 कंपनियों का ही हो। यस यस। हम्म।
तो जब उन्होंने चार साल पढ़ाई वो है रट्टे उसी के मारे हैं तो रिकमेंड भी उसी को करेंगे,
जैसे वो इकोनॉमिक्स की पढ़ाई करने वाला अपना एक साथी था, उन तो यही पढ़ाया जाता है किसान तो बर्बाद होएंगे, अब किसान खेती तो खत्म होएगी मतलब।
खत्म होने वाली है। और एक, एक और बात कहते हैं वो, कभी भी अगर इकोनॉमिक्स का पहला चैप्टर मैंने कभी देखी है ना इकोनॉमिक्स की कोई बुक, वो क्या कहते हैं, मान के चलिए कि डिमांड सप्लाई के साथ में मान के चलिए कि आप एक मैनेजर हैं कंपनी के, कभी खेत के मैनेजर नहीं बोलेंगे वे।
हाँ। हाँ। डिमांड एंड सप्लाई है। हाँ। <laughs> ठीक बात।
ये कभी भी देखना कंपनी को बेस बना के just assume you are manager of company, वहां से शुरू करते हैं वो।
तो मतलब मेरे को एक थोड़ा सा एग्जांपल बताइए, और हमारे जो किसान भाई हैं, और पहली बात ये बता दें कि ये खेती करने वालों के लिए, केवल खेती करने वाले जो गांव में जो रहने वाले किसान हैं उनके लिए नहीं है ये वीडियो या ये आने वाली सीरीज़। ये शहर में रहने वाले लोग चाहे जो अगर मान लो रूफ टॉप गार्डनिंग करना चाहें या किचन गार्डनिंग करना चाहें, उन सब के लिए, टेरेस गार्डनिंग, तो उन सब के लिए भी है।
किचन गार्डनिंग करना चाहें, टेरेस गार्डनिंग।
तो अभी फ़िलहाल के लिए मुझे इतना बताइए सुनील भाई कि अगर मान लो मुझे अपने खेत में एक किलो, सॉरी एक कट्टा डीएपी का डालना है, मान लो यूरिया का, तो उसकी भरपाई मैं कैसे कर सकता हूँ? और दूसरा तरीका जो आप कह रहे हो कि किसान के पास उसके खेत में अवेलेबल है, तो उसके खेत में कहाँ उपलब्ध है वो?
देखो इसको क्योंकि ज़्यादा लंब बहुत ज़्यादा बात करेंगे तो समय ज़्यादा लगेगा, छोटे छोटे बुलेट पॉइंट मैं बता देता हूँ।
हाँ हाँ।
यूरिया की बात कर लेते हैं।
हाँ।
यूरिया में छियालीस परसेंट तो नाइट्रोजन बोलते हैं, बाकी साल्ट होते हैं, और वो साल्ट इतने हैवी साल्ट है कि वो मिट्टी के टोटल स्ट्रक्चर को इम्बैलेंस कर देते हैं।
हम्म।
इम्बैलेंस होते ही बीमारियाँ आती हैं।
ये उस कट्टे यूरिया वाले कट्टे की बात है।
यूरिया वाले कट्टे की बात है।
हाँ।
एक तो इसकी जो समस्या बताई वो, दूसरी बात ये है अगर नाइट्रोजन के पर्पज से, लेकिन उससे ज़्यादा वो नुकसान करता है न्यूट्रिशन इम्बैलेंस करके, वो जो साल्ट है उसमें हैवी साल्ट है,
हम्म। और उसको डाला जाता है सिर्फ़ नाइट्रोजन के पर्पज से। ठीक है ठीक है। तो क्या ये जो जो ज़मीन जो इतनी हैवी हो रखी है जो ये इतनी करड़ी हो रखी है टाइट हो रखी है इसलिए है?
टाइट होगी, हाँ वही कारण है, वही कारण है।
अच्छा अच्छा ठीक है। आगे बताओ उसको कैसे पूरा करें नाइट्रोजन को?
वो डिटेल लंबी तो ज़्यादा बाद में वीडियो में जाएंगे।
अच्छा हाँ
उसको पूरा करने का एक तरीका है, जो स्पेशलिस्ट हमें रिकमेंड करते हैं बड़े बड़े जहर, उन स्पेशलिस्ट को ये पूछिए कि कार्बन नाइट्रोजन रेशियो मिट्टी में कितना होता है।
हाँ। अच्छा
कार्बन यानी हरा चारा जो मिट्टी में हम सड़ा दें तो वो नाइट्रोजन कितना देगा, ये एक रेशियो है।
हाँ हाँ
वही बताएंगे, अगर 100 किलो हरा चारा हमने मिट्टी में मिला दिया तो 10 किलो नाइट्रोजन मिलेगी, दसवां हिस्सा।
हाँ। दसवां हिस्सा। हाँ।
तो अगर हमने 10 क्विंटल यानी 1000 किलो मिला दिया तो 100 किलो नाइट्रोजन मिल जाएगी, जिसका मतलब है साढ़े चार कट्टे के आसपास यूरिया। और वैसे ही हम 2-3 कट्टे डालते हैं,
ओके यानी सौ किलो का मतलब हो गया बीस एक गठड़ी।
बीस हाँ बीस गठड़ी, बीस बंडल, हाँ एकदम
पचास किलो की एक गठड़ी मान के चला तो इतनी गठड़ी। ठीक है भाई इतने बरोटे बीस बरोटे।
बीस बरोटे।
इतने अपने खेत में बाद होगा किसान तो चार पाँच कट्टा के बराबर किसान करते हैं।
हाँ वैसे करते करते भी हैं किसान, लेकिन इस चीज को प्रोफेशनल वे में एक विजन के साथ जाने की जरूरत है।
विजन के साथ जाने की ज़रूरत तो भाई फिर ये मेरे को लगता है कि ये बहुत लंबी सीरीज़ बनेगी और बड़ा लंबा ज्ञान होगा।
हाँ ये है ना, मतलब हम इसलिए चाह रहे हैं, आप मान के चलो किसी को बुला लो कि भाई मेरे पास आप 20 दिन के लिए सीखने आओ, कोई काम छोड़ के वो ऐसा नहीं कर सकता।
हाँ। हाँ। हाँ।
हम ये चाहते हैं आपके पास फ़ोन है और ये जो माध्यम है जिसके कारण से ये समस्या भी आ रही है और समाधान भी हो रहे हैं, तो हम समाधान की तरफ हर दिन आपके ही घर पे हम पहुंच जाएंगे फ़ोन के माध्यम से।
हाँ। हाँ।
आप अपना फ़ोन खोलो और जो जैसे कि अभी हम उसमें डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, 10 ग्रुप बनाए हैं हमने व्हाट्सएप के, किसी एक ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए आप, और जब वो भर जाएगा ऐसे फिर दूसरा भर जाएगा, ऐसे सारे ग्रुप भरते चले जाएंगे।
हाँ। हाँ। हाँ।
सभी को एक मैसेज आएगा डेली, जैसे ही लाइव वीडियो शुरू होगी उसी में हम सीधा कनेक्ट करेंगे। भाई मैसेज डाला, लिंक मिला, उसी में सभी के सभी जुड़ गए, ठीक है।
हम्म। हम्म।
और वो वीडियो आधे घंटे का मतलब सीधा क्लास होगी और आधे घंटे का सवाल जवाब का सेशन होगा
ठीक है ठीक है ठीक है। मेरे मेरा कहने का मतलब आपके कहने का मतलब ये हुआ कि आप लोग आप डेली के डेली रोज़ शाम को आठ बजे या सात बजे जैसे भी शूट करेगा हम बता देंगे व्हाट्सएप ग्रुप्स में लाइव आओगे और एक मुद्दे पर बात करोगे।
एकदम।
आधा घंटा बात करेंगे नए मुद्दे पर और बाद का आधा घंटा होगा जो पिछले मुद्दे पर जो सवाल आए थे उनका।
पिछले सवालों पर
बहुत अच्छी बात है, सभी के सवालों के जवाब भी आ जाएंगे। तो इसके लिए क्या करना है आपको, अगर हम ये वीडियो डाल रहे हैं फेसबुक पर तो ऊपर कैप्शन में मिल जाएगा आपको। अगर हम ये वीडियो डाल रहे हैं यूट्यूब पर तो ये मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जो इधर साथ में तीर का निशान लगा होता है, देखोगे जब आप उसके कैमरे में तो निचली साइड में राइट हैंड पे सज्जे हाथ ने नीचे, हाँ डिस्क्रिप्शन में, मान लो गांव का देसी आदमी ने ना बेरा हो, उसके लिए बताऊं, एक तीर से का निशान होगा, नीचे मुंह करा उस पर दाबोगे तो उसमें वो, वो डिस्क्रिप्शन आ जाएगा।
खैर ये तो सबको ही पता आजकल, खैर। हाँ हाँ एकदम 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 डिस्क्रिप्शन आ जाएगा।
तो करना क्या है, कोई भी एक ग्रुप ज्वाइन करना, सारे मत कर लियो, कहते सारे हम जालो, एक करियो, एक ग्रुप ज्वाइन करो, उस ग्रुप में आने वाली वीडियो का टाइम और लिंक पहले से ही डाल देंगे हम लोग कि इतने बजे आवांगे, लाइव आएंगे, लाइव आके जुड़ भी जाओ, अपनी बात भी साथ के साथ रख दो और अगले वाले सेशन के लिए टॉपिक भी दे दो फिर। और हर रोज़ आधा घंटा होगा नया टॉपिक, आपके खेत से जुड़ी हुई एक एक चीज़, आपकी फसलों से जुड़ी हुई, आपके स्वास्थ्य से जुड़ी हुई, आपकी शिक्षा से जुड़ी एक एक चीज़ के ऊपर हम लोग समाधान लेकर के आएंगे। जनता सरकार मोर्चा आपको समाधान देगा। एक एक स्पेशलिस्ट जिन्होंने अपनी ज़िंदगी पूरी की पूरी गला दी इस मुद्दे पर, ये बीटेक छोरा है, कदे सोच रहे हो, एमटेक कर रहा हो मनमाना है और पढ़ाया करता है वो बीटेक वाला ने, लेकिन बंदे ने ये देखा कि हमारी खेती खराब हो रही है, तो पिछले आठ दस सालों से केवल कितने बारह साल हो गए, बारह साल, बारह साल से केवल और केवल जैविक खेती पर काम करने लग रहे भाई।
बारह साल हो गए।
तो आपके लिए बीज, ऑर्गेनिक खेती, ऑर्गेनिक खेती के रास्ते, नेचुरल खेती के, प्राकृतिक खेती के और जैविक खेती के जिस भी तरह की आपको ज़रूरत पड़ेगी, हम लोग साथ खड़े हैं। और इन्हीं के जैसे और योद्धा बहुत हैं जो खेती के ऊपर काम कर रहे हैं, जो समय समय पर चर्चा करेंगे और जो ये एक्सपर्ट वाला जो खेल है उसका आपका पेंडा छुटाओगे। जो ये एक्सपर्ट है ना, ये असल में कंपनियों के दलाल हैं, चाहे वो एम बी बी एस करे हो एक्सपर्ट ले लो, चाहे ये B S C agriculture, M S C agriculture करे हो एक्सपर्ट ले लो, और चाहे वो एजुकेशन में करे हो ये एम एड ये पी एच डी करे हुए लोग, ये सारे के सारे उन कंपनियां के दलाल हैं, उन्हीं का एजेंडा चलाते हैं। समाज को क्या चाहिए, आदमी आम इंसान को क्या चाहिए, उस पर चर्चा नहीं करते ये। और सरकार एक्सपर्ट के हवाले करने वाली हर किसी को, ऐसे एक्सपर्ट जैसा एक्सपर्ट डीटीपी करनाल में पकड़ा गया था रिश्वत लेता, जैसा एक्सपर्ट जज पकड़ा जाता है, जैसा एक्सपर्ट एसएचओ पकड़ा जाता है, ये सारे एक्सपर्ट हैं अपने अपने महकमा के, और ये एक्सपर्ट ही करप्शन करते हैं। एक्सपर्ट नहीं भाई, कॉमन सेंस में रियल में जो लोग काम कर रहे हैं उनकी बात करो, नेचुरल तरीके से, प्राकृतिक। तो इसके लिए आपको जुड़ने का तरीका बता दिया है, व्हाट्सएप पे साथ जुड़ जाइए और उसके बाद आपसे रोज़ वार्तालाप होगी, रोज़ चर्चा होगी, एक एक मुद्दे पर आपके साथ आएंगे।
इसमें जैसे कई बार हम मीटिंगों में जाते रहते हैं, एक आध बार अगर ऐसा हो जाता है कि भाई आज समय सेट नहीं बैठ रहा तो उस दिन बता दिया जाएगा।
और आ, हाँ हाँ बट हाँ, जब भी कभी ऐसे चर्चा होगी कि हम नहीं आ पाएंगे तो आपको बता दिया जाएगा, लेकिन लगातार हम जुड़े जरूर रहेंगे, इस बात का आश्वासन आपको देते हैं।
जब भी ऐसा होगा
जनता सरकार मोर्चा आपकी समस्याओं के समाधान पर चर्चा जरूर करेगा। बस एक बात का ध्यान रखिएगा, गांव आपका है, समस्या आपकी है, समाधान आपको ही करना पड़ेगा। तो जिन लोगों हम सहयोग भी करेंगे और जिन जिन लोगों ने समाधान किया हुआ है।
हम सहयोग करेंगे।